हेलो दोस्तों, आपके अपने YouTube channel bscplatform पे आप लोग का एक बार फिर से मोस्ट welcome है। तो आज का जो class है वह बीएससी थर्ड सेमेस्टर स्टूडेंटों के लिए है और उनका सब्जेक्ट zoology से रिलेटेड है। तो आज के class का जो मेन Topic है वो है रेगुलेशन एट translational level, मतलब कि जो जीन है वो translational level पर कैसे रेगुलेट होता है। आज के class में हम इस पर डिटेल में discus करेंगे विथ एग्जाम्पल। तो मैं यहाँ पर एक बात और आप लोगों से बताना चाहता हूँ कि अगर आप जो पिछला class मैंने अटेंड करवाया था उस class का मेन Topic था रेगुलेशन ऑफ जीन एक्सप्रेशन। तो अगर आप उस class को अटेंड नहीं किए हैं तो आप सबसे पहले उस class को अटेंड कर लीजिए, क्योंकि जो उस class का Topic था रेगुलेशन ऑफ जीन एक्सप्रेशन, उसी से रिलेटेड आज के class का भी Topic है रेगुलेशन एट translational level. तो मैं आपसे बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि अगर आप उस class को अटेंड नहीं किए हैं तो आप सबसे पहले उस class को अटेंड कर लीजिए, क्योंकि उस class को अगर आप अटेंड कर लेते हैं तो आपको रेगुलेशन ऑफ जीन एक्सप्रेशन से रिलेटेड सारी बातें आप लोगों को बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ जाएंगी। तो जो आज के class का मेन Topic है वो है रेगुलेशन एट translational level. तो या फिर आप इस फॉर्म में भी इसको समझ सकते हैं कि जब M R N A to protein की सिंथेसिस होती है तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं ट्रांसलेशन प्रोसेस। तो इसी ट्रांसलेशन प्रोसेस को ही जब रेगुलेट कर दिया जाता है तो इसी लेवल को हम रेगुलेशन एट translational level से डिफाइन कर सकते हैं। तो आइए इस Topic के कुछ पॉइंट भी हैं, उस पॉइंट को भी आप समझ लीजिए। तो उसमें से सबसे पहला मेन पॉइंट यही है कि the corresponding mechanism are primarily targeted on control of ribosome, कि जो translational level पर जो रेगुलेशन है उसमें सबसे मेन पॉइंट यही है कि कंट्रोल ऑफ राइबोसोम, कि जो राइबोसोम है उसको पूरी तरीके से कंट्रोल कर देना। क्यों कर, क्यों इसको कंट्रोल कर देना राइबोसोम? तो मैं यहाँ पर आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि जब मैं पिछले class को अटेंड करवा रहा था जिसमें कि प्रोटीन की सिंथेसिस या फिर ट्रांसलेशन प्रोसेस को बता रहा था, तो उस समय मैं वहां पर बताया था कि जो राइबोसोम होता है वे ट्रांसलेशन प्रोसेस के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि यही जो राइबोसोम है ये एम आर एन ए से जाकर अटैच्ड होता है। अटैच्ड होने के बाद ये कोडिंग स्टार्ट करता है। कोडिंग स्टार्ट करने से ही जो प्रोटीन है उसकी सिंथेसाइज स्टार्ट हो जाती है। तो यहाँ पर तो हो रहा है कि रेगुलेशन, रेगुलेट कर रहे हैं, जीन को रेगुलेट कर रहे हैं translational level पर। तो translational level पर जीन रेगुलेट कैसे होगा? जब राइबोसोम को पूरी तरीके से कंट्रोल कर दिया जाएगा और वे जब जाकर एम आर एन ए से अटैच्ड ही नहीं होगा, अटैच नहीं होगा तो कोडिंग नहीं होगी, कोडिंग नहीं होगी तो प्रोटीन की सिंथेसाइज वहां पर पूरी तरीके से रेगुलेट हो जाएगी। तो इसी प्रोसेस को हम बोलते हैं रेगुलेशन एट translational level. या फिर आप शॉर्ट फॉर्म में ऐसे भी समझ सकते हैं, जब M R N A to protein की सिंथेसाइज होती है तो इसी के बीच जब हम जीन को रेगुलेट कर देते हैं या फिर जीन रेगुलेट हो जाती है तो इसी प्रोसेस को बोलते हैं रेगुलेशन एट translational level.
तो ये आपने देखा रेगुलेशन और translational level के कुछ पॉइंट। अब आप इसके कुछ एग्जाम्पल को समझिए, क्योंकि इस एग्जाम्पल के थ्रू आप लोगों को ये जो Topic है वे और बेटर समझ में आएंगे। तो इनमें से सब मैंने दो एग्जाम्पल को यहाँ पर मेंशन किया है, क्योंकि अगर आपके एग्जाम में ये Topic पूछा जाता है तो आपको वहाँ पर एग्जाम्पल देना मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इनमें से जो पहला एग्जाम्पल हुआ है selective inhibition of mRNA translation stored oocytes. Oocytes का मतलब होता है कि फीमेल जो गेमिट है, जो फीमेल में गेमिट होती है उसमें जो एमआरएनए जो स्टोर्ड होता है वे एमआरएनए कुछ सेलेक्टिव इनहिबिट इनहिबिशन फैक्टर के कारण वे जो एमआरएनए है वे पूरी तरीके से इनहिबिट हो रहता है। तो ये इनहिबिट क्यों रहता है, क्या क्या इनहिबिट, इनहिबिट फैक्टर प्रेजेंट होते हैं, आइए सब इन पर हम डिटेल में discus करते हैं। तो the oocytes make and store mRNA. जो oocytes होती है या फिर फीमेल गेमिट है उसमें जो एमआरएनए है वह पूरी तरीके से स्टोर रहता है। That will be used only after fertilization. जब फीमेल गेमिट का फर्टिलाइजेशन हो जाता है तब ये जो एमआरएनए स्टोर्ड है oocytes में वे यूज होता है। यूज का मतलब कि वे प्रोटीन की सिंथेसाइज करता है। This mRNA remain dormant. और ये जो एमआरएनए होता है ये डॉर्मेंट होता है, मतलब कि निष्क्रिय होता है। किसके पहले तक? जब तक कि oocytes का फर्टिलाइजेशन न हुआ हो। The they are activated when ovulation fertilization take place. और ये कब, कब एक्टिवेटेड होगा? जबकि जब जो फीमेल गेमेट्स है मतलब कि oocytes हैं उनका जब फर्टिलाइजेशन हो जाएगा तब ये पूरी तरीके से एक्टिवेटेड हो जा, हो जाएंगे। तो आप लोग सब इसका मतलब ऐसे समझिए कि जो एमआरएनए था, एमआरएनए से जो प्रोटीन सिंथेसिस की प्रोसेस है, एमआरएनए पूरी तरीके से इस प्रोसेस में रेगुलेट है। फीमेल का जो गेमिट है उसमें जो एमआरएनए है translational level पर ही वहां पर एमआरएनए रेगुलेट है, लेकिन जब फर्टिलाइजेशन हो जा रहा है तब वहां पर एमआरएनए एक्टिव हो जा रहा है और प्रोटीन की सिंथेसाइज कर दे रहा है। या फिर आप इसको इस फॉर्म में भी समझ सकते हैं कि mRNA are in cytoplasm and they are available for a translational inhibitor prevent the translation of this mRNA in the oocytes. कि जो oocytes है उसमें जो एमआरएनए प्रेजेंट होते हैं वे कुछ इनहिबिट्स फैक्टर के कारण प्रिवेंट किए जाते हैं, जिससे कि वे translational level पर रेगुलेट रहते हैं। तो जब जो फीमेल गेमिट है उनका जब फर्टिलाइजेशन हो जाता है तो फर्टिलाइजेशन होने के प्रोसेस के बाद जो इनहिबिटर, इनहिबिट फैक्टर प्रेजेंट थे वे इनहिबिट फैक्टर वहां से हट जाते हैं और फिर वे जो एमआरएनए है वे पूरी तरीके से एक्टिव हो जाता है और एक्टिव होने के बाद वे एक प्रोटीन की सिंथेसाइज को स्टार्ट कर देता है। तो यहाँ पर ये एग्जाम्पल देने का पूरा मतलब यही था कि इस प्रोसेस में आप यहाँ पर समझ रहे हैं कि जो oocytes है, oocytes में जो एमआरएनए स्टोर्ड है वे एमआरएनए पूरी तरीके से रेगुलेट है। कब तक रेगुलेट है? जब तक कि ऊसाइट्स जो फीमेल गैमेट्स है उसका फर्टिलाइजेशन नहीं हो जाता। जैसे ही फर्टिलाइजेशन फीमेल गैमेट्स का हो जा रहा है, तुरंत जो ऊसाइट्स हैं वे पूरी तरीके, जो ऊसाइट्स में स्टोर जो एमआरएनए है वे पूरी तरीके से एक्टिव हो जा रहे हैं। एक्टिव होने के बाद वे प्रोटीन की सिंथेसाइज कर दे रहे हैं। तो ये था रेगुलेशन एट translational level पर पहला एग्जाम्पल, जो था कि ऊसाइट्स में जो एमआरएनए स्टोर थे वे पूरी तरीके से रेगुलेट थे। तो अब दूसरा एग्जांपल देख लीजिए आप, डिफरेंशियल एमआरएनए लॉन्गिविटी। जो एमआरएनए का, जो एमआरएनए का आयु है, दीर्घ आयु है, वे कैसे डिफरेंट रहती है। तो the longer an mRNA persist the more protein can be translated, more time in cytoplasm more translation. जब तक कि ज्यादा टाइम तक जब एमआरएनए साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट रहेगा तो वे ज्यादा टाइम तक translational प्रोसेस को वहां पर होगी। तो जब ज्यादा translational प्रोसेस होगी तो ज्यादा वहां पर प्रोटीन की सिंथेसाइज होगी। When polyadenylated tail are attached with mRNA, increase the life cycle mRNA in cytoplasm. तो यहाँ पर एक मेन पॉइंट है, इसको आप बहुत अच्छी तरीके से समझिए कि जो पॉलीएडेनाइलेटेड टेल है ये जब अटैच हो जाती है एमआरएनए से तो एमआरएनए का जो लाइफ है वह पूरी तरीके से इंक्रीज हो जाता है। इंक्रीज होने की वजह से ये साइटोप्लाज्म में बहुत टाइम तक प्रेजेंट रहता है और जब बहुत टाइम तक जब प्रेजेंट रहेगा तो यहाँ पर हमने बताया कि जब ज्यादा समय तक वहां पर साइटोप्लाज्म में रहेगा तो वहां पर मोर ट्रांसलेशन होगा, मोर ट्रांसलेशन होगा तो बहुत ज्यादा प्रोटीन की सिंथेसाइज होगी। तो अब यहाँ पर मेन पॉइंट अब यहाँ पर ये देखिए कि इन फीमेल रैट्स, जो फीमेल रैट्स होती हैं, casein mRNA is normally short lived. जो केसिन प्रोड्यूस्ड करने वाला या फिर केसिन जो प्रोटीन है उसको प्रोड्यूस करने का जो एमआरएनए है वह बहुत ही शॉर्ट लिव्ड होता है, मतलब कि कम समय तक ही लिव्ड रहता है। But when the rat is lactating, मतलब जब उस रैट के बच्चे जो होते हैं जब मिल्क को फीड करते हैं, लैक्टेटिंग का मतलब feeding milk to baby, baby के द्वारा जो रैट्स के बेबी होते हैं उनके द्वारा जो मिल्क की फीडिंग होती है, तब उसी समय प्रोलैक्टिन इज इंक्रीज, जो प्रोलैक्टिन एंजाइम होता है वह पूरी तरीके से इंक्रीज हो जाता है। इंक्रीज होने के बाद prolactin increase the life cycle of casein mRNA. और ये केसिन एमआरएनए मतलब कि जो एमआरएनए केसिन को सिंथेसाइज कर रही है उसी को है, उसी को ही हम केसिन एमआरएनए से भी डिफाइन कर सकते हैं। तो वे केसिन एमआरएनए के जो लाइफ है उसको पूरी तरीके से इंक्रीज कर देता है। इंक्रीज करने की वजह से ही जो एमआरएनए है केसिन का, वे एमआरएनए केसिन को ही बहुत ही ज्यादा मात्रा में केसिन प्रोटीन को सिंथेसाइज करने लगता है, जिसके वजह से जो बेबी होते हैं, रैट्स के जो बेबी हैं, वे मिल्क को फीडिंग कर, करते हैं और करने लगते हैं।
तो इस प्रोसेस में जो प्रोलैक्टिन है वही इंक्रीज कर रही है लाइफ लाइफ को M casein M R N A के। तो प्रोलैक्टिन इस प्रोसेस में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लेकिन इसके पहले तक जब तक कि जो बेबी थे रैट्स के, वे मिल्क को मिल्क को जब तक फीड नहीं कर रहे थे तब तक जो एमआरएनए था वे पूरी तरीके से रेगुलेट था। लेकिन जब रैट्स के बेबी मिल्क को फीडिंग करने लगे या फिर लैक्टेटिंग करने लगे, इसी प्रोसेस को हम लैक्टेटिंग भी बोल सकते हैं, तो लैक्टेटिंग या फिर बेबी जो है रैट्स के वे मिल्क को फीडिंग करने लगे तो तभी जो प्रोलैक्टिन जो प्रोलैक्टिन एंजाइम है वह इंक्रीज हुआ। वह फिर एमआरएनए जो केसिन प्रोड्यूस करने वाला एमआरएनए है उसके लाइफ को इंक्रीज किया और जो एमआरएनए है वह पूरी तरीके से एक्सप्रेस होकर केसिन प्रोटीन की सिंथेसाइज करने लगी। तो I hope कि यहाँ तक मैंने जो बताया रेगुलेशन और translational level पर दो एग्जाम्पल भी हमने यहाँ पर आपको बताया, आप लोगों को अच्छी तरीके से समझ में आ गए होंगे। तो अगर आपको लगता है कि इस Topic में कहीं भी थोड़ा सा भी अगर आप लोगों को समझ में नहीं आता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो उससे रिलेटेड मैं उस Topic पर एक और वीडियो को आप लोगों को प्रोवाइड कराऊंगा, जिससे कि जहां भी आप लोगों को कोई प्रॉब्लम समझ में आ रही है वह प्रॉब्लम आप लोगों को आसानी से दूर हो जाएगी। तो जो आज के class का जो Topic है वे आपके एग्जाम ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट Topic है, क्योंकि ये लॉन्ग टाइप क्वेश्चन में बहुत बार पूछे जाने वाला क्वेश्चन है। तो अगर आपके क्वेश्चन पेपर में ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको एग्जाम्पल देना यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि किसी भी Topic का जब आप एग्जाम्पल देते हैं तो उस Topic का एक्सप्रेशन अपने आप ही बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो इसीलिए अगर आपसे पूछा रेगुलेशन या translational level पर, तो आपको वहां पर एक एग्जाम्पल या फिर दो, हमने दो एग्जाम्पल इस class में आप लोगों को बताएं। अगर आपको दो एग्जाम्पल नहीं याद है तो आप एक एग्जाम्पल को भी वहां पर दे सकते हैं। तो आज की क्लासेस में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट Topic के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।